नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? आप सबकी प्रिपरेशन कैसे चल रही है nvs exam की? दोस्तों अच्छे से मेहनत करते रहिए, अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए, आपके लिए ये बेहतरीन अवसर है जॉब पाने का। ओके दोस्तों, आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग आप बेहतरीन तरीका से प्रिपरेशन करें। और आपके इस nvs non teaching exam के लिए हमने हिंदी का, कंप्यूटर का, जीके जीएस का ऑलरेडी क्लास स्टार्ट कर दिया है। यदि आप लोग ऑल टू ऑल वीडियो अभी तक नहीं देखें तो ज़रूर देख लें, इसका प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा। ओके, आपको nvs हिंदी 2024 करके, nvs computer 2024 करके और nvs GK 2024 करके प्लेलिस्ट मिल जाएगा। और दोस्तों आपको एक बात बता दें कि यदि आप लोग dsssb के लिए भी अप्लाई किए हैं तो उसमें भी ये ऑल टू ऑल कंटेंट अच्छा खासा आपको हेल्प करेगा। तो आप लोग हिंदी का, कंप्यूटर का, जीके जीएस का ऑल टू ऑल वीडियो आप लोग देखते रहें और एग्जाम में आप अच्छा खासा हेल्प लेते रहें। ओके, आपको जीके का टेस्ट सीरीज भी दे रहे हैं, आप लोग टेस्ट सीरीज भी बनाएं और देखें कि आप कितने पानी में हैं, जीके जीएस करंट अफेयर्स आप कितना पढ़ते हैं, आप एग्जाम में कितना स्कोर कर सकते हैं, आपको एक आइडिया लगेगा। ओके दोस्तों, आज ये कंप्यूटर का दसवां क्लास है। आज आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब इसमें दिए हैं स्पेशल नेटवर्किंग से रिलेटेड। ओके, तो आप लोग लास्ट तक देखें। यदि आपको पहले से पता होगा तो आपका रिवीजन हो जाएगा, यदि आपको पहले से नहीं पता होगा तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आप लोग बीच बीच में रिपीट करके जरूर देखते रहेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो दोस्तों चलिए कंप्यूटर का ये दसवां क्लास स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है। यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और आप अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, संचार नेटवर्क जिसका प्रयोग बड़ी संस्थाओं द्वारा प्रादेशिक, राष्ट्रीय और वैश्विक क्षेत्र में किया जाता है कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्तों? आपका ऑप्शन है लेन, वेन, मेन, केन। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करेंगे कि इसमें से कौन सा नेटवर्क है जिसका प्रयोग राष्ट्रीय स्तर पर और वैश्विक स्तर पर किया जाता है। आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी वेन, यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, वाइड एरिया नेटवर्क का प्रयोग राष्ट्रीय स्तर पर, वैश्विक स्तर पर नेटवर्क को जोड़ने के लिए किया जाता है। लेन का मतलब होता है लोकल एरिया नेटवर्क, उसके बाद मेन का मतलब होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क और केन का मतलब होता है कैंपस एरिया नेटवर्क। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे और आपको एक एक करके सभी का उपयोग भी बता देंगे कि कहाँ पर किसका प्रयोग किया जाता है। ओके, तो दोस्तों चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर दो क्या है दोस्तों, निकनेट है, ये क्या है? आपका ऑप्शन है एक अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क, विशेष तार का बुना जाल, इंटरनेट का दूसरा नाम, अंतिम ऑप्शन है भारत के प्रत्येक जिलों को जोड़ने वाला नेटवर्क। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि इसमें से सही आंसर कौन सा होगा, निकनेट क्या है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, भारत के प्रत्येक जिलों को जोड़ने वाला नेटवर्क है निकनेट। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, आपसे कहीं पूछे कि निकनेट का फुल फॉर्म क्या होता है तो national informatics centres network. Okay, तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे, एग्जाम में फुल फॉर्म भी पूछा जाता है। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है दोस्तों, डैश को लॉन्ग हॉल नेटवर्क कहा जाता है। किसको कहा जाता है? आपका ऑप्शन है लेन, मेन, वेन, अंतिम ऑप्शन है नन ऑफ दीज. तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करेंगे। दोस्तों इसका सही आंसर होगा option C, wide area network को लॉन्ग हॉल नेटवर्क भी कहा जाता है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है दोस्तों, अर्पानेट है क्या है? आपका ऑप्शन है विश्व का पहला वेन, एशिया का पहला वेन, भारत का पहला वेन, विश्व का पहला लेन। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करेंगे कि अर्पानेट क्या है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, विश्व का पहला वेन है अर्पानेट। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। और ये किसके द्वारा डेवलप किया गया था अर्पानेट? तो यह अमेरिका के द्वारा डेवलप किया गया था। आपसे कहीं ये पूछे कि अर्पानेट का फुल फॉर्म क्या होता है, तो ए से एडवांस, are से रिसर्च, पी से प्रोजेक्ट, ए से एजेंसी और नेट से नेटवर्क। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे, advance research project agency network. Okay, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह विश्व का पहला वेन है और अमेरिका के द्वारा डेवलप किया गया था। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है दोस्तों, I S D N सेवा में मॉडेम की जरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि आपका ऑप्शन है इसमें कंप्यूटर को जोड़ा नहीं जा सकता है, यह छोटी दूरी के लिए प्रयोग किया जाता है, इसमें डाटा हस्तांतरण संभव नहीं है और अंतिम ऑप्शन है इसमें डाटा हस्तांतरण डिजिटल रूप में होता है। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करेंगे कि I S D N सेवा में मॉडेम की जरूरत क्यों नहीं पड़ती है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इसमें डाटा हस्तांतरित डिजिटल रूप में होता है इसलिए मॉडेम की आवश्यकता नहीं होती है। और आपसे कहीं पूछ दे कि I S D N का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आई से इंटीग्रेटेड, एस से सर्विसेज, डी से डिजिटल और एन से नेटवर्क। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, integrated service digital network. Okay, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर छः क्या कह रहा है दोस्तों, माइक्रो कंप्यूटर को टेलीफोन से कौन सी व्यवस्था जोड़ती है? आपका ऑप्शन है वीडियो, मॉडेम, यूनिक्स, सीपीयू। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करेंगे। इसका प्रचलन पहले बहुत ज़्यादा होता था, आप लोग अपना आंसर जल्दी से कंफर्म कर लें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी मॉडेम। मॉडेम का प्रयोग कंप्यूटर को टेलीफोन से जोड़ने की व्यवस्था होती थी, तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सात क्या है दोस्तों, पर्सनल कंप्यूटर आपस में कनेक्ट किए जा सकते हैं। आपका ऑप्शन है सर्वर में, सुपर कंप्यूटर में, नेटवर्क में, अंतिम ऑप्शन है नोड में। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा, आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें।
दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी नेटवर्क में, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहा है दोस्तों, सिम का स्वरूप है, यानी कि सिम का फुल फॉर्म क्या है। आपका ऑप्शन है subscribers identity module, subscribers identity machine, self identity machine, self identity module. तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि सिम का फुल फॉर्म क्या होता है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option A subscribers identity module होता है। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर नौ क्या है दोस्तों, दूरदर्शन प्रसारण में चित्र संदेशों का संचरण होता है, कैसे होता है। आपका ऑप्शन है आयाम मॉड्यूलेशन द्वारा, आवृत्ति मॉड्यूलेशन द्वारा, कला मॉड्यूलेशन द्वारा, अंतिम ऑप्शन है कोण मॉड्यूलेशन द्वारा। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए आयाम मॉड्यूलेशन द्वारा चित्र संदेशों का संचरण होता है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर दस क्या है दोस्तों, वाई मैक्स निम्नलिखित में से किससे संबंधित है। तो आपका ऑप्शन है जैव प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, मिसाइल प्रौद्योगिकी, संचार प्रौद्योगिकी। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि वाई मैक्स का प्रयोग किसके लिए किया जाता है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option D WiMAX communication technology से संबंधित है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है दोस्तों, कंप्यूटर का जाल कर्मित करना क्या है, यानी कि कंप्यूटर नेटवर्किंग क्या है। आप लोग अपना आंसर कंफर्म करेंगे। आपका ऑप्शन है खतरों के अवसरों में बढ़ोतरी करता है, कंप्यूटर की उपयोगिता बढ़ाता है, सूचना अभिगमन की संभावनाओं को बढ़ाता है, अंतिम ऑप्शन है उपयुक्त सभी। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, ये ऑल टू ऑल सही है। कंप्यूटर नेटवर्किंग में ये तीनों होता है, तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है। बारह नंबर क्वेश्चन क्या है दोस्तों, बैकबोन संबंधित है किससे। आपका ऑप्शन है हार्डवेयर से, सॉफ्टवेयर से, साइबर क्राइम से, अंतिम ऑप्शन है इंटरनेट से। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी इंटरनेट से संबंधित है। किसी भी देश में इंटरनेट की सेवा प्रदान करने के लिए इंटरनेट बैकबोन का प्रयोग किया जाता है, तो आप लोग इस बात को ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है दोस्तों, सी बैंड प्रेषण में प्रयोग की आवश्यकता होती है। आपका ऑप्शन है three gigahertz, four gigahertz, five gigahertz, six gigahertz. तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी सिक्स गीगाहर्ट्ज का प्रयोग सी बैंड में किया जाता है, तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कह रहा है दोस्तों, सिग्नल की शक्ति कम हुए बिना नेटवर्क की लंबाई बढ़ाने के लिए उपयोग करते हैं, किसका प्रयोग करते हैं। आपका ऑप्शन है रिपीटर, राउटर, गेटवे, अंतिम ऑप्शन है स्विच। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें।
दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए रिपीटर का प्रयोग किया जाता है। इसमें सिग्नल की शक्ति भी कम नहीं होती है और लंबाई भी बढ़ जाती है, तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या है दोस्तों, नेशनल ई गवर्नेंस प्लान के अंतर्गत स्वान क्या है। आपका ऑप्शन है state wide area network, systems wide area network, state wise area network, systems wise area network. तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करेंगे कि ये स्वान क्या है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option A state wide area network है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे, किसी एक स्टेट में जो नेटवर्क होता है उसे स्वान कहा जाता है, तो आप लोग इस बात को ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या है दोस्तों, किसी कंपनी के कर्मचारियों द्वारा एक ही स्थान में उपयोग किया जाने वाला अन्य रूप से निजी नेटवर्क होगा। आपका ऑप्शन है इंटरनेट, लेन, वेन, अर्पानेट। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन बी होगा, यानी कि LAN local area network. Okay, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, किसी कंपनी के कर्मचारियों के द्वारा जो एक स्थान पे यूज किया जाता है उसे लेन कहा जाता है। आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कह रहा है दोस्तों, टू जी स्पेक्ट्रम में अक्षर जी किस शब्द के लिए प्रयुक्त है। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करेंगे, ग्लोबल, गवर्नमेंट, जनरेशन, गूगल। तो दोस्तों जी का क्या मतलब है, आप लोग अपना आंसर कंफर्म करेंगे। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option C generation. Two G, three G, four G ये सब जो जी है वो जनरेशन है, तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कह रहा है। अठारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, संचार नेटवर्क जिसका प्रयोग एक ही शहर में स्थित निजी या सार्वजनिक कंप्यूटर को जोड़ने के लिए किया जाता है कहलाता है। क्या कहलाता है? आपका ऑप्शन है लेन, वेन, मैन, केन. तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि इसका सही आंसर क्या होगा। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option C MAN metropolitan area network का प्रयोग एक ही शहर में स्थित निजी या सार्वजनिक कंप्यूटर को जोड़ने के लिए किया जाता है। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है दोस्तों, डाटा प्रेषण की गति को मापने के लिए सामान्यतः प्रयुक्त इकाई है। क्या है? आपका ऑप्शन है मेगाहर्ट्ज, समप्रतीक प्रति सेकेंड, बीट प्रति सेकेंड, अंतिम ऑप्शन है नैनो सेकेंड। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करेंगे। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी बिट्स प्रति सेकेंड। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर बीस क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर बीस क्या कह रहा है दोस्तों, मोबाइल फोन में प्रयुक्त सी डी एम ए प्रौद्योगिकी है, क्या है? आपका ऑप्शन है computer development management application, code division multiple application, code division multiple access, अंतिम ऑप्शन है कोड डिवीजन मोबाइल एप्लीकेशन। तो दोस्तों सी डी एम ए का फुल फॉर्म क्या होता है, आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें।
दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option C code division multiple access होता है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है दोस्तों, जीएसएम का पूर्ण रूप क्या है। आपका ऑप्शन है global system communication, global system for communication, global system for mobile communication, अंतिम ऑप्शन है global system for mobile network communication. तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। आप लोग जो मोबाइल में सुनते होंगे कि इसमें जीएसएम लगेगा सिम, इसमें सीडीएमए लगेगा सिम, उसी का यह पूर्ण रूप है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। तो आपको सीडीएमए का तो बता दिए हैं, अब आप लोग बताइए जीएसएम का पूर्ण रूप क्या है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option C global system for mobile communication GSM. Okay, तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है दोस्तों, एचटीटीपी का पूर्ण रूप क्या है। आपका ऑप्शन है higher text transfer protocol, higher text transfer protocol, hyper text transfer protocol, अंतिम ऑप्शन है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि एचटीटीपी का पूर्ण रूप क्या होगा। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option C hyper text transfer protocol. तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 23 क्या कह रहा है। तेईस नंबर क्वेश्चन क्या है दोस्तों, वाईफाई का पूर्ण रूप क्या है। आपका ऑप्शन है wireless film, wireless fidelity, wireless feasibility, अंतिम ऑप्शन है वायरलेस फाइबर। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी वायरलेस फिडिलिटी होता है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 24 क्या है दोस्तों, विंडोज में चयनित वस्तु का नाम बदलने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है। आपका ऑप्शन है F one, F two, F three, F four. तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। अब कुछ क्वेश्चन शॉर्टकट ही से दे दिए हैं जो आपके लिए अच्छा होगा। ओके दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी एफ टू का प्रयोग किया जाता है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। आप किसी फाइल या फोल्डर को सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद एफ टू प्रेस करेंगे तो रीनेम करने का ऑप्शन आ जाएगा, आप नाम चेंज कर सकते हैं। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 25 क्या कह रहा है दोस्तों, एमएस ऑफिस में पैराग्राफ को सेंटर अलाइन करने के लिए शॉर्टकट कुंजी है। आपका ऑप्शन है control plus C, control plus E, alt plus E, alt plus C. तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि पैराग्राफ को सेंटर अलाइन करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option B control plus E का प्रयोग पैराग्राफ को सेंटर अलाइन करने के लिए किया जाता है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26 क्या कह रहा है। 26 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए शॉर्टकट कुंजी है क्या है। आपका ऑप्शन है alt plus P, control plus P, alt plus F two, control plus F two. तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें।
दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option D control plus F two का प्रयोग प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए किया जाता है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। आप किसी पेज को प्रिंट करने से पहले उसका प्रिंट प्रीव्यू देखना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस एफ टू आप प्रेस कर सकते हैं। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस क्या है दोस्तों, एम एस एक्सेल में वर्तमान सेल के पूरे कॉलम को सेलेक्ट करने के लिए शॉर्टकट कुंजी है, क्या है? आपका ऑप्शन है shift plus space bar, control plus space bar, alt plus shift plus space bar, alt plus enter. तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करेंगे कि एम एस एक्सेल में आप जब किसी सेल में हैं, आपका कर्सर किसी एक सेल में है और आप चाहते हैं कि इस पूरे कॉलम को सेलेक्ट करना, तो आप क्या करेंगे, आप किस शॉर्टकट की का प्रयोग करेंगे? आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। तो दोस्तों पूरे कॉलम को सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस स्पेस बार का प्रयोग किया जाएगा, तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या है दोस्तों, एम एस एक्सेल में वर्तमान सेल के पूरे रो को सेलेक्ट करने के लिए शॉर्टकट कुंजी है। तो आपका ऑप्शन है shift plus space bar, control plus space bar, alt plus shift plus space bar, अंतिम ऑप्शन है अल्ट प्लस इंटर। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। इससे पहले वाला जो आपको क्वेश्चन बताए थे उसमें पूरे कॉलम को सिलेक्ट करना था और इसमें आपको पूरे रो को सेलेक्ट करना है, तो आप किस शॉर्टकट की का प्रयोग करेंगे, आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option A shift plus space bar. पूरे रो को सेलेक्ट करना है तो शिफ्ट प्लस स्पेस बार, और जब पूरे कॉलम को सेलेक्ट करना है तो control plus space bar. Okay, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या है दोस्तों, एम एस एक्सेल में प्रत्येक फार्मूला का आरंभ किस चिन्ह से होता है? आपका ऑप्शन है hashtag, at the rate, equal to, plus. तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option C, M S Excel में प्रत्येक फार्मूला का आरंभ इक्वल टू से होता है। आप जब तक इक्वल टू का प्रयोग नहीं करेंगे तब तक कोई भी फार्मूला काम करना स्टार्ट ही नहीं करेगा। ओके, तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीस क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर तीस क्या कह रहा है दोस्तों, एम एस ऑफिस में टेक्स्ट को रिप्लेस करने के लिए शॉर्टकट की है, क्या है? आपका ऑप्शन है control plus G, control plus H, alt plus R, alt plus P. तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option B control plus H का प्रयोग रिप्लेस करने के लिए किया जाता है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ये आपका टोटल थर्टी क्वेश्चन था। आप लोग कमेंट्स करके बताएंगे कि आपका थर्टी में कितना सही हुआ, पहले से आपको कितना पता था और ये ऑल टू ऑल क्वेश्चन आपको कैसा लगा। यदि आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दें, आप अपने दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा खासा न्यू वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।